Hello everyone, welcome back to Shape Up Your Life. बहुत सारी हेल्दी स्नैक रेसिपीज़ मैं अपने चैनल पे ऑलरेडी शेयर कर चुकी हूँ, लेकिन आज हम बनाएंगे कुछ चटपटे स्नैक्स जिन्हें बना के आप स्टोर कर सकते हैं और किसी भी टाइम टी के साथ इंजॉय कर सकते हैं। कोई भी फूड आइटम जिसमें मॉइस्चर ना हो स्टोर की जा सकती है। तो चटपटे स्नैक्स को स्टोर करने के लिए हमें ऑयल का यूज़ तो करना ही होगा। सो ज़्यादा ऑयली चीज़ों को खाने से पहले अगर क्वांटिटी का ख्याल रख लिया जाए तो फिर फिक्र की कोई बात नहीं। तो चलिए सबसे पहले बना लेते हैं मुरमुरा नमकीन, जिसमें हम आलू का यूज़ भी करेंगे। तो यहाँ पे मैंने एक कच्चा आलू ले लिया है जिसे पील करके हम ग्रेट कर लेंगे, यानी कि आपको एक लार्ज साइज़ ग्रेटेड आलू चाहिए। चार कप मुरमुरा नमकीन बनाने के लिए मैंने यहाँ पे एक लार्ज साइज़ आलू लिया है। आप अपने हिसाब से क्वांटिटी ज़्यादा या कम कर सकते हैं। ग्रेट कर लेने के बाद पानी में इसे हम अच्छे से वॉश कर लेंगे ताकि इसका एक्स्ट्रा स्टार्च निकल जाए। इन आलूओं को हमें फ्राई करना है तो इनका स्टार्च और मॉइस्चर अच्छे से निकालना बहुत ज़रूरी है। थोड़ी देर में इसे छन्नी में निकाल दूंगी ताकि इसका एक्स्ट्रा पानी भी निकल जाए और उसके बाद हम इसे रखेंगे पेपर नैपकिन पे। ये वाला प्रोसेस देखने में आपको थोड़ा झंझट लग सकता है, लेकिन इसमें कोई ज़्यादा मुश्किल बात नहीं है। थोड़ी सी मेहनत से अगर आपको कम कीमत पे ज़्यादा क्वांटिटी मिल सकती है और मार्केट की पैक्ड नमकीन से कहीं ज़्यादा बेहतर, तो क्यों नहीं थोड़ा सा एफर्ट कर लिया जाए। तो जब तक आलू ड्राई हो रहे हैं तब तक हम तेल गरम करने के लिए रख देते हैं। और फ्राई करने से पहले भी मैं क्लॉथ नैपकिन में अच्छे से एक बार इनको प्रेस कर रही हूँ ताकि अगर थोड़ा बहुत पानी रह गया हो तो वो भी निकल जाए, क्योंकि अगर आलू में पानी रहेगा तो फ्राई होने में उतना ही ज़्यादा टाइम उनको लगेगा। क्योंकि ये ग्रेटेड आलू हैं तो कच्चे रहने वाली कोई बात नहीं है, आप आराम से इनको हाई फ्लेम पे फ्राई कर सकते हैं। और जैसे ही ये ब्राउन होने लगे, मतलब ये क्रिस्पी हो चुके हैं, तो आप इन्हें बाहर निकाल सकते हैं। एक बार आलू फ्राई हो जाएं उसके बाद उसी ऑयल में हमें पापड़ फ्राई करने हैं। तो यहाँ पे मैंने मसाला पापड़ लिए हैं और तीन मसाला पापड़ मैं इसमें ऐड कर रही हूँ। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंगली ज़्यादा या कम डाल सकते हैं। तो क्रिस्पी आलू और पापड़ बिल्कुल रेडी हैं। अब हम करते हैं अगली तैयारी। और अब एक कढ़ाई में एक चम्मच ऑयल के साथ मैंने half cup raw peanuts add किए हैं। अब इसे मीडियम फ्लेम पे आठ से दस मिनट तक हम रोस्ट करेंगे। इसके बाद उन्हें निकाल दें किसी प्लेट में। और वापस से उसी कढ़ाई में मैंने चार कप डाले हैं मुरमुरा, जिसे हम पफ्ड राइस भी कहते हैं। मीडियम फ्लेम पे मुरमुरा को रोस्ट होने के लिए तीन से चार मिनट का टाइम लगेगा। और टेस्ट के अकॉर्डिंगली आप इसमें सॉल्ट ऐड कर सकते हैं, turmeric powder, red chilli powder. ज़्यादा मसाले इसमें ऐड करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि इसमें हम मसाला पापड़ भी ऐड करेंगे। बस इसे अब अच्छे से रोस्ट कर लें। तो बीच बीच में इसे खा के चेक भी कर लें, अगर आपको क्रिस्पी लगता है तो इट मीन्स ये हो चुके हैं, तो आप थोड़ी देर और भी रोस्ट कर सकते हैं।
मुरमुरा एक बार अच्छे से क्रिस्पी हो जाए, उसके बाद इसमें ऐड करेंगे रोस्ट किए हुए पीनट्स, साथ ही फ्राई किए हुए पापड़ और साथ ही हम डाल देंगे इसमें फ्राई किए हुए आलू। अच्छे से इनको मिक्स कर लेंगे तो मुरमुरा नमकीन रेडी है। जो पैक नमकीन हम अपने घरों में लेके आते हैं उसकी क्वालिटी, क्वांटिटी और अगर कॉस्ट भी हम कंपेयर करें तो खुद एफर्ट करना हमें उतना मुश्किल नहीं लगेगा। दस मिनट इसे ठंडा होने के लिए रखें, उसके बाद एयर टाइट कंटेनर में इसे बंद करके स्टोर कर सकते हैं, जब चाहे इंजॉय कर सकते हैं। नमकीन कोई भी हो, अगर वो एयर टाइट बंद नहीं है, उसमें मॉइस्चर चला जाए तो उसके जल्दी ख़राब होने के चांसेस रहते हैं, तो इस बात का खास ख्याल रखें। चलिए देखते हैं सेकंड रेसिपी, उपमा प्रीमिक्स। कढ़ाई में थोड़ा सा ऑयल लेंगे, उसके बाद उसमें डालेंगे थोड़ा सा जीरा, साथ ही मैंने डाल दिए हैं मस्टर्ड सीड्स। मस्टर्ड सीड्स अच्छे से तड़क जाएं, उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे एक चम्मच उड़द की दाल और एक चम्मच ही हम इसमें डालेंगे चना दाल। थोड़े से मैंने डाले हैं इसमें काजू। तीन से चार मिनट तक इनको रोस्ट कर लें और उसके बाद इसमें ऐड करना है कड़ी पत्ता। कड़ी पत्ता तो किसी भी रेसिपी का फ्लेवर और फ्रेगनेंस दोनों बढ़ा देता है। साथ ही मैंने इसमें डाल दिया है ग्रेटेड जिंजर, थोड़ा सा इनको सौटे कर लें। उसके बाद इसमें डाल दी है मैंने दो कप सूजी यानी कि सेमोलिना। हल्का इसको ब्राउन होने देंगे जब तक इसमें से खुशबू ना आने लगे। उपमा एक हेल्दी रेसिपी है, आप इसको स्नैक्स में भी और ब्रेकफास्ट में दोनों तरह से यूज़ कर सकते हैं। और इसके साथ ही मैं इसमें डाल देंगे थोड़ा सा salt, red chilli powder. Red chilli powder मैं अवॉइड करती हूँ उपमा में, लेकिन आज मेरे पास ग्रीन चिलीज नहीं थी तो मैंने रेड चिली पाउडर ही डाल दिया है। थोड़ा सा अगर आपके पास हरा धनिया हो तो वो भी आप इसमें ऐड कर सकते हैं। सूजी अच्छे से रोस्ट हो जाए, उसके बाद इसे ठंडा होने के लिए एक प्लेट में निकाल दें। दस मिनट में ये ठंडी हो जाएगी और उसके बाद इसे आप एयर टाइट कंटेनर में स्टोर कर सकते हैं। उपमा मिक्स अगर आपके पास रेडी है तो आप ये सोचिए कि एक हेल्दी और टेस्टी स्नैक आप कभी भी पाँच मिनट में अपने लिए रेडी कर सकते हैं, और वो भी बिना कोई कटिंग या चॉपिंग किए। अगर आपके पास टाइम हो तो आप वेजिटेबल्स ऐड कर सकते हैं, अदरवाइज सिंपल यहाँ पे पानी ऐड करेंगे और साथ ही में ऐड कर देंगे उपमा मिक्स।
तो यहाँ वन एंड हाफ कप पानी में तीन सर्विंग स्पून मैंने डाले हैं उपमा मिक्स। तो तीन लोगों के लिए उपमा रेडी हो जाएगा। सॉल्ट आप चेक कर सकते हैं, बीच में अगर आपको सॉल्ट कम लगे तो थोड़ा सा सॉल्ट और ऐड कर लें। और पाँच मिनट के अंदर इसका पानी भी सूख जाएगा और आपकी चाय बनने से पहले पहले आपका टेस्टी और हेल्दी स्नैक भी रेडी हो जाएगा। तो चलिए अब बनाते हैं पोहा मिक्स, जिसे आप नमकीन की फॉर्म में भी यूज़ कर सकते हैं।
तो उसी तरह से कढ़ाई में थोड़ा सा ऑयल डालेंगे, साथ ही उसमें रोस्ट करेंगे हम पीनट्स। तो वही सात से आठ मिनट मीडियम फ्लेम पे उन्हें रोस्ट करने में लगेंगे। रोस्ट करके इन्हें निकाल के साइड रख लें। उसके बाद उसी बर्तन में थोड़ा सा जीरा, साथ ही डाले हैं राई सीड्स, थोड़ा सा डालेंगे हींग, ये ऑप्शनल है, अगर आप पसंद करते हैं तो डाल सकते हैं, अदरवाइज स्किप कर सकते हैं। साथ ही इसमें डाल दिए हैं मैंने कुछ कड़ी पत्ता और साथ ही इसमें डाल देंगे तीन कप पोहा। तो जैसे कि मैंने पहले भी कहा, क्वांटिटी आप अपने हिसाब से रख सकते हैं। सीजनिंग के लिए डाल रही हूँ इसमें सॉल्ट, टर्मरिक पाउडर और रेड चिली पाउडर।
सारे मसालों को एक बार पोहे के साथ अच्छे से कोट कर लें।
और साथ ही टेस्ट को बैलेंस करने के लिए मैंने इसमें डाला है वन टीस्पून शुगर और वन टेबल स्पून डाला है इसमें आमचूर पाउडर।
रेसिन्स डाल दिए हैं टेस्ट को बढ़ाने के लिए, यानी कि किशमिश डाल दिए हैं रोस्ट किए हुए पीनट्स। तीन से चार मिनट पोहा को अच्छे से रोस्ट करेंगे, उसके बाद ठंडा होने के लिए एक प्लेट में निकाल के रख देंगे। किसी कंटेनर में फिल करके आप इसे एज ए नमकीन भी यूज़ कर सकते हैं या फिर पाँच मिनट में इसके साथ पोहा भी रेडी कर सकते हैं। इस पोहा मिक्स के साथ पोहा बनाने के लिए आपको जितनी क्वांटिटी चाहिए उतनी एक बाउल में निकाल लें और उसके बाद उसमें वार्म वाटर डाल के पाँच मिनट के लिए लिड लगा के रख दें।
और उपमा की ही तरह चाय बनने से पहले पहले पोहा भी रेडी हो जाएगा।
तो चलिए बढ़ते हैं लास्ट रेसिपी की तरफ, विच इज़ बेसन की मठरी। इसके लिए मैंने लिया है दो कप बेसन, साथ ही उसमें डालेंगे थोड़ा सा हींग, नमक डालेंगे स्वाद अनुसार, साथ ही डालेंगे रेड चिली पाउडर, काली मिर्च पाउडर, हल्दी पाउडर, साथ ही इसमें डाल देंगे थोड़ा सा जीरा और अजवाइन, कसूरी मेथी ऐड करेंगे, साथ ही उसमें डाल देंगे कुछ पिज़्ज़ा सीजनिंग यानी कि ऑरिगेनो। दो टेबलस्पून इसमें ऐड करेंगे हम देसी घी और थोड़ा थोड़ा पानी डाल के इसका एक डो रेडी कर लेंगे। तो ये डो आपका ज़्यादा सॉफ्ट भी नहीं होना चाहिए, ज़्यादा हार्ड भी नहीं होना चाहिए। अगर बेसन थोड़ा मोटा पिसा हुआ है तो उसका डो रेडी करना थोड़ा इजी रहेगा। बारीक बेसन थोड़ा हाथों को ज़्यादा चिपकता है, लेकिन आप अपने हाथों पे ऑयल अप्लाई कर सकते हैं और बहुत ही इजीली इसका आटा रेडी कर सकते हैं। चार से पाँच मिनट इसे अच्छे से गूंद लेने के बाद इसे रेस्ट करने के लिए दस मिनट छोड़ दें और उसके बाद हम इसकी मट्ठी बनाना शुरू करेंगे। तो दस मिनट के बाद इस आटे के मैंने दो पार्ट कर लिए हैं। दोनों पार्ट्स की मैं रोटी बनाऊंगी, तो रोटी जो है वो ज़्यादा थिन भी नहीं होनी चाहिए, ज़्यादा थिक भी नहीं होनी चाहिए, क्योंकि हम बेसन की मठरी बना रहे हैं। तो मठरी की जो थिकनेस होती है वो अगर मीडियम रहे तो ही सही रहती है। उसके बाद छोटे बड़े जैसे भी पीसेस में आप चाहें उनको काट सकते हैं। उसके बाद हम तेल गर्म करेंगे और लो मीडियम फ्लेम पे हम इसको फ्राई कर लेंगे। चारों ही रेसिपीज़ बनाने के लिए मुझे दो घंटे का टाइम लगा था, क्योंकि मैं साथ में वीडियो भी बना रही थी। अदरवाइज़ इससे भी कम टाइम में ये चारों रेसिपीज़ रेडी हो जाएंगी। इन स्नैक्स को बनाने के लिए एक से डेढ़ घंटा कंज्यूम करने के बाद काफ़ी दिनों तक आप घर के बने हुए स्नैक्स इंजॉय कर सकते हैं, जिनकी शेल्फ लाइफ पंद्रह दिन से दो महीने तक है। तो आई होप ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी हो तो मुझे मोटिवेट करने के लिए लाइक तो बनता है। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। मैं मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, take care and stay healthy.